अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम इजी ट्रिक ऑफ मल्टीप्लिकेशन बताएंगे, यानी हम इजी मेथड के साथ मल्टीप्लिकेशन किस तरह करेंगे। यानी 54 को हम 11 के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो सबसे पहले हम ये फर्स्ट डिजिट लिखते हैं यानी 5, फिर ये फर्स्ट डिजिट और सेकंड डिजिट ऐड करते हैं तो ये हमारे साथ 9 हो गया, और ये सेकंड डिजिट हम यहाँ पे अगेन लिखते हैं तो ये हमारे साथ 54 और 11 की मल्टीप्लिकेशन हो गया। अब हम ये दूसरा क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। यहाँ पे हमारे साथ 4 है तो हम यहाँ पे 4 लिखते हैं। अब 4 और 1 को ऐड करते हैं, ये हमारे साथ 5 हो गया, और अब ये लास्ट डिजिट हम यहाँ पे लिखते हैं तो ये हमारे साथ यानी 41 और 11 की मल्टीप्लिकेशन हो गया। अब अगर फोर्टी एटी टू मल्टीप्लाई 11 करें तो हम वही मेथड फॉलो करते हैं, यानी यहाँ पे हम 8 लिखते हैं। अब 8 और 2 को जमा करें तो हमारे साथ 10 आता है, तो हम ये, हम यहाँ पे 10 लिखेंगे। तो 10 में हम यहाँ पे यानी 0 पुट करते हैं और 1 यहाँ पे कैरी करते हैं, और ये 2 हम यहाँ पे अगेन लिखते हैं, तो ये हमारे साथ यानी 9 0 2 आ गया। इसी तरह हम यहाँ पे 2 लिखेंगे, 2 और 3 को ऐड करें 5 आ गया, और ये 3 हम अगेन यहाँ पे लिखते हैं। अब अब अगर यानी 3 डिजिट के लिए मल्टीप्लाई करें 11 के साथ तो हम ये 5 अगेन यहाँ पे लिखेंगे, और इसी तरह 5 और 2 को ऐड करें 7 आ गया। अब ये 2 और 4 को हम ऐड करते हैं तो ये हमारे साथ 6 आ गया, और अब ये 4 अपनी जगह पे लिखो। और इसी तरह अगर इससे ज़्यादा डिजिट के साथ आप मल्टीप्लिकेशन करना चाहते हो तो आप ये 3 अपनी जगह पे लिखो, 3 और 5 को ऐड करें तो ये हमारे साथ 8 हो गया। इसी तरह 5 और 4 को ऐड करें तो ये 9 हो गया। अब 4 और 2 को ऐड करें तो 6 आ गया। अब 2 और 7 को ऐड करें तो ये हमारे साथ 9 हो गया, और इसी तरह 7 और 1 को ऐड करें तो ये हमारे साथ 8 हो गया, और ये लास्ट डिजिट हम अगेन अपनी जगह पे लिखते हैं। तो इसी तरह हम यानी मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं। Thank you for watching.